वेलकम टू टैली डिजिल क्लास फिर से एक और बार मैं आपका स्वागत करता हूं अपनी इस चैनल टैली डिजिल क्लास में दोस्तों मैं यहां पर एक सीरीज चालू करने जा रहा हूं जी एस्टी यार वन की जीएस्टी डिटरन के एक सीरीज डालू करने जा रहा हूं उसमें सबसे फर्श्ट लेक्चर है आज का हमारा कि जी एस्टी यारर वन जी आश्टी आर वन में कौन-कौनSी इन्वॉस्टी कौन-कौन सी किस किस चीज़ों में अपलोड करने हैं और एक GST return की सीरीज चालू हो रही है हमारी तो आप देखना ज़रूर ना भूले हैं चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले तो हम GST के बारे में थोड़ी इसके डिसकस कर लेते हैं कि GST होता क्या है GST मतलब उसका फूल फ़र्म होता है गुड्स एंड सर्विस टैक्स इसके टाइप्स होते हैं जी इसके टीन टाइप्स होते हैं सब्सक्राइब हो जाता है अगर इंडिया के हम कहीं भी स्टेट में सिर्फ जम्मु कस्मीर के आलावा किसी भी स्टेट में हम देखेंगे तो सभी स्टेट में जी इस्टी एप्लिकेबल हो गया है और हम जी इस्टी रिटर्न की बात करें टो जीशेटी रिटर्न एक मन्थली होता है और एक काॉटली ली होता है तो आज हम उसके बारए में थोड़ी ठोड़ी द्शक कर लेते हैं तो सबसे पहले यहãos पर आपको हम स्टाइफ मेंन 6C B2B invoice तो यहां पर दिया गया है तो एड़ेड़ इन्वाइज फो टेक्सेबल आउट वर्डर सप्लाइट वाजिस्टर पार्शन मतलब अगर हम कोई पार्टी को सेल करते हैं रजिस्टर पार्शन बिजनेस B2B का मतलब होता है बिजनेस तू बिजनेस मतलब हम तो जीएश्टी में रजिस्टर है और जिसको हम सेल करते हैं वो भी अगर जीएश्टी में एप रजिस्टर है तो वो हुआ B2B supplier तो उसकी डीटेल हमें यहां पर बदनी होती है 4A 4B 4C 6B और 6C इसके बाद नीचे दिया गया है 5A 5B B2C large invoice इसके बारे में दिया गया है तो एड़न इन्वाइस for taxable outward supplier to a consumer where place of supplies other than the state where supply is located interstate supplies and invoice value is more than 2.5 leg B2C का B2C का मतलब होता है business to consumer मतलब business हम तो register person है और जिसे हम sell करते है वो register person नहीं है तो उसकी detail हमें यहां पर बढ़नी है 4A 4B B2C कितनी कब हमें यह बढ़ना है तो यहां पर दिया हुआ है Interstate मतलब हम समझ लो कि हम महारा से है और हमके sell बैंगलोर में कर रहा है तो यह हमारा हुआ Interstate तो Interstate और supplies की value 2.5 लाग से ज्यादा है तब हमें 4A 5B में भरना है पन कब B2C large ठीक है इसके बाद हमें यहां पर नीचे दिया हुआ है 9B credit not registered person यहां पर दिया हुआ है to add a detail for credit or debit not issued registered recipient credit not और debit not किसी भी हमने register person से अगर माल हमने खरीदा था उसको हम return कर देते हैं तो वह हमारी हो जाती है debit not उसकी detail हमें 9B में भरनी होती है इसी तरह किसी register person से हमने माल सेल किया था उसने हमें माल return कर दिया तो उसकी detail हमें 9B register में भरनी होती है इसके बाद नीचे दिया हुआ है 9B credit debit not registered to add a detail of credit debit not of refund voucher is due to the registered recipient मगर हम किसी किसी register किसी unregister person से पास से हमने अगर purchase कि थी और अन्यजिस्टर परसन से हमने purchase कि थी और उसके हमें रिशी है फिर हम return कर देते हैं माल तो वह debit note की detail हम यहां पर 9B register में भरनी है और किसी को हमने supply की ती सेल की थी उसने हमें वापस कर दिया है माल तो उसकी detail हमें 9B अंदर जिस्टर में करनी है इसके बाद हमें यहां पर नीचे दिया हुआ है 6A export invoice to add in an invoice of our supplies export अगर हमने export का supply की है मतलब इंडिया से कहीं बार हमने export किया है माल तो उसकी detail हमें यहां पर भरनी है 9A amendment B2B invoice to make amendment to detail of outdoor supply to a register person of earlier tax period यहां पर amendment कर सकते है B2B invoice यहां पर उपर हमने जो B2B invoice में जो detail भरी थी उसमें अगर हमें कुछ changes करना हो तो हम यहां पर 9A amendment B2C B2C large invoice अरे sorry B2B invoice में हम यहां पर amendment कर सकते हैं इसी तरह 5A 5B 5C large invoice की amendment हम यहां पर 9A amendment B2C large invoice में हम कर सकते हैं अगर हम export यह हम यह हमने जो export कि थी उसकी detail में अगर हमें कुछ changes करना चाहते हैं तो वह हम यहां पर 9A amendment export invoice में कर सकते हैं इसके बाद है 9C amendment credit debit not registered person 9C में register person से हमने जो credit debit not issue की थी उसकी यहां पर हम detail भर सकते हैं इसी तरह 9C amendment credit debit not unregistered person यह हमने यहां उपर unregister person से credit debit not issue की थी उसकी detail हम यहां पर 9C amendment credit debit not unregistered में जाकर हम यहां से कुछ changes करना चाहते हैं तो हम यहां से changes कर सकते हैं आज के इस basic lecture में हमने डिसकस की कि 4A 4B 4C क्या होता है उसमें क्या क्या डीटेल भरनी होती है आने वाले समय में हम यह देखेंगे कि ghtr1 कैसे बढ़ते हैं इसके बारे में हम यहां पर आने वाले समय में डिसक्राइब करने तो जल्दी से हमारी चैनल को सेब्सक्राइब कर दें और बैल आइकन को दबा कर अपने दोस्तों को भी सेर कर दें चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में